Good morning everyone, welcome to civil services study. Next test पर आ जाइए। UPPSC PCS के लिए टेस्ट सीरीज चल रही है वर्ष 2023 के लिए। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम Current Affairs के प्रश्नों पर और जीएस के प्रश्नों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस टेस्ट सीरीज़ की Playlist बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर जो भी नया टेस्ट आता है वहाँ तक पहुँच सकते हैं और इसकी फुल टेस्ट सीरीज़ प्राप्त कर सकते हो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर उस पर कॉल या व्हाट्सअप करके। तो दो से तीन सेकंड का टाइम मिलेगा एक प्रश्न को पढ़ने के बाद अपना भी सोचना कि आंसर क्या हो सकता है। पहला प्रश्न है, अभी हाल ही में समाचारों में रहा नासा का ड्रैगन फ्लाई मिशन निम्नलिखित में से किस ग्रह से संबंधित है? शुक्र, मंगल, शनि या बृहस्पति? बताइए। सैटर्न, वीनस, मार्स या जुपिटर? ड्रैगन फ्लाई मिशन देखिए यह है शनि से, ठीक है, शनि के उपग्रह टाइटन से संबंधित है ये। देखिए जीवन के निर्माणकारी घटकों की खोज के लिए नासा यानी national aeronautics and space administration ने ड्रैगन फ्लाई मिशन के तहत शनि के उपग्रह टाइटन पर स्पेसक्राफ्ट भेजने की योजना बनाई है। और यह जो मिशन है इसका नासा का ड्रैगन फ्लाई मिशन, ये वर्ष 2026 में लॉन्च किया जाएगा और पृथ्वी पर वापस लौटेगा ये वर्ष 2034 में। ठीक है, एक केसिनी भी पूछते हैं, केसिनी के नाम से बड़ा सवाल पूछा जाता है, तो केसिनी भी शनि का है, नासा का। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर फ्रांस का बोर्डो बंदरगाह अवस्थित है? फ्रांस का बोर्डो बंदरगाह अवस्थित है गेरान नदी पर, तो बी है इसका आंसर। ये सीन नदी से बड़ा सवाल बनता है यूपी के एग्जाम में। सीन नदी पूछा जाता है प्रश्न कि पेरिस किस नदी के किनारे बसा है, तो पेरिस जो है वो सीन नदी के किनारे बसा है, मैच करने के लिए पूछते हैं उसको। तो फ्रांस का जो बोर्डो बंदरगाह है वो गेरान नदी के तट पर अवस्थित है, सीधे सीधे याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। बारह अक्टूबर 2022 को किस पशु से संबंधित वैश्विक दिवस मनाने का निर्णय लिया गया? Slow loris, slender loris, sloth bear, Shanghai deer. देखिए बारह अक्टूबर 2022 को जिस पशु से संबंधित वैश्विक दिवस मनाने का निर्णय लिया गया उसका नाम है स्लाथ बियर। बियर मतलब भालू। तो पहला है यह दिवस, पहला विश्व स्लाथ बियर दिवस बारह अक्टूबर 2022 को भारतीय उपमहाद्वीप में स्थानिक भालू प्रजातियों के बारे में जागरूकता पैदा करने और संरक्षण प्रयासों को मजबूत करने के लिए मनाया गया। और स्लाथ भालू की बात करें तो मुख्य रूप से भारत में पाई जाने वाली एक अनोखी प्रजाति है ये, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर फोर पर अजय, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान, कौन सा क्षेत्र जो है टाइफून नामक चक्रवात से प्रभावित होता है? ऑस्ट्रेलिया, पश्चिमी द्वीप समूह क्षेत्र, चीन सागर, उपरोक्त सभी। टाइफून, बिली बिली ये सब मैच करने के लिए पूछ लेता है, ठीक है। टाइफून ऑस्ट्रेलिया में है, चीन में भी है, ठीक है। प्रभावित क्षेत्र पूछ रहा है टाइफून चक्रवात से, और पश्चिमी द्वीप समूह क्षेत्र ये सारे के सारे हैं, ठीक है। एक मैच कर जाता है बिली बिली ऑस्ट्रेलिया इस तरह से। तो टाइफून एक तरह का चक्रवात है और इसकी उत्पत्ति स्थान के आधार पर, ठीक है, इसे तूफान, आंधी या चक्रवात कह सकते हैं। टाइफून चीन सागर और प्रशांत महासागर क्षेत्र को प्रभावित करता है, तो डी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। चक्रवात हैं ये अलग अलग नामों से जाने जाते हैं। निम्नलिखित में से ड्रमलिन क्या है? ड्रमलिन एक संकरी घाटी अंडाकार पर्वत है, पिरामिड आकार की चोटी है ड्रमलिन। ड्रमलिन एक अंडाकार पर्वत है, बी है इसका आंसर। तो ड्रमलिन जो है वो हिमनद गोलाश मृत्तिका के अंडाकार समतल कटकनुमा स्थल रूप होते हैं, जिनमें कुछ मात्रा में रेत और बजरी होती है, और ड्रमलिन के लंबे भाग हिमनद के प्रवाह की दिशा के समानांतर होते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर अजय, निम्नलिखित में से बायोगैस का मुख्य घटक क्या है? ये प्रश्न बहुत पूछते हैं एग्जाम में, ठीक है, चाहे डी ग्रुप का हो या ए ग्रुप का एग्जाम हो, और हर एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है ये, और इसका उत्तर है मीथेन सी एच फोर। तो मीथेन जो है बायोगैस का मुख्य घटक है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर अजय Current Affairs का सवाल है। उच्च शिक्षण संस्थानों के मूल्यांकन और मान्यता को सशक्त बनाने के लिए हाल ही में गठित समिति का अध्यक्ष कौन है? अमित शाह, मृदुल हजारिका, डॉक्टर के राधाकृष्णन या उपरोक्त में से कोई नहीं। उच्च शिक्षण संस्थानों के मूल्यांकन और मान्यता को सशक्त बनाने के लिए हाल ही में गठित समिति के अध्यक्ष हैं के राधाकृष्णन, डॉक्टर के राधाकृष्णन। देखिए, उच्च शैक्षणिक संस्थानों के मूल्यांकन और मान्यता प्रक्रिया को सशक्त बनाने के लिए भारत सरकार के, भारत सरकार ने आईआईटी कानपुर के प्रशासन मंडल के चेयरमैन तथा आईआईटी परिषद की स्थायी समिति के चेयरमैन डॉक्टर के राधाकृष्णन की अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किया है। और इस समिति के कार्यदेशों में मूल्यांकन और मान्यता प्रतिक्रियाओं को सशक्त बनाना एवं राष्ट्रीय नीति, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2022 के विजन के अनुरूप राष्ट्रीय प्रत्यायन परिषद के लिए एक रोड मैप तैयार करना शामिल है। तो डॉक्टर के राधाकृष्णन का नाम याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। कॉलिंस डिक्शनरी के द्वारा वर्ड ऑफ द ईयर 2022 के रूप में किस शब्द को चुना गया है? Warm back, warm bank, malware, permacrisis या रिसेशन। कॉलिंस डिक्शनरी द्वारा वर्ड ऑफ द ईयर 2022 के रूप में चुना गया है किसको? परमाक्रिसिस। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। देखिए, परमाक्रिसिस शब्द को कॉलिंस इंग्लिश डिक्शनरी ने वर्ष 2022 के शब्द के रूप में घोषित किया है और परमाक्रिसिस शब्द जो है वो अस्थिरता और असुरक्षा की एक विस्तारित अवधि का वर्णन करता है और इस शब्द को Collins word of the year 2022 नामित किया गया है। ऐसे भी सवाल कभी-कभी एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। भारत, भारत नहीं, देखिए हाल ही में किस देश ने Beidou three navigation satellite system की शुरुआत की है? Beidou three navigation satellite system की शुरुआत इनमें से किसने की है? चीन ने की है। तो हाल ही में चाइना ने औपचारिक रूप से अपने बाइडू नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम की वैश्विक सेवाओं की शुरुआत की है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी है। चलिए क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। देखिए हाल ही में इसराइल के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? Benjamin Netanyahu, Naftali Bennett, Shimon Peres या मेयर लेपिड। हाल ही में इसराइल के प्रधानमंत्री बने हैं बेंजामिन नेतन्याहू एक बार फिर से, ठीक है। इन्होंने स्थान लिया है पूर्व प्रधानमंत्री येरलेड का और पिछले साढ़े चार वर्षों में इसराइल में प्रधानमंत्री का पांचवा इलेक्शन है। तो हाल ही में इसराइल के नए पीएम बने हैं बेंजामिन नेतन्याहू। उन्होंने पूर्व प्रधानमंत्री येरलेड का स्थान लिया है और पिछले साढ़े चार वर्षों में प्रधानमंत्री का पांचवा इलेक्शन है। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। अक्टूबर 2022 में स्टेटिस्टा द्वारा जारी की गई नियोक्ताओं की सूची 2022 में दुनिया का सबसे बड़ा नियोक्ता कौन है? भारत का रक्षा मंत्रालय, यूएसए का रक्षा विभाग, चीनी पीपल्स लिबरेशन आर्मी या वॉलमार्ट। वॉलमार्ट यूएसए का है, चीनी पीपल्स आर्मी होगी चीन की, और यूएसए का रक्षा विभाग यूएसए का, और भारत का रक्षा मंत्रालय भारत, और इसका आंसर है भारत का रक्षा मंत्रालय। देखिए विश्व के सबसे बड़े नियोक्ताओं की सूची 2022 देखें तो प्रथम स्थान पर है भारत का रक्षा मंत्रालय, ठीक है, 2.92 मिलियन, और यूएसए का रक्षा विभाग यूएसए 2.91 मिलियन, चीनी पीपल्स आर्मी तीसरे पर है चीन की 2.55 मिलियन, वॉलमार्ट यूएसए का 2.30 मिलियन और पांचवें पर है अमेजन यूएसए का 1.61 मिलियन।
क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। विश्व सुनामी जागरूकता दिवस से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। पहला कथन है, यह दिवस पाँच नवंबर 2022 को मनाया गया और दिसंबर 2020 में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इस दिवस को मनाए जाने की घोषणा की थी। विश्व सुनामी जागरूकता दिवस पाँच नवंबर 2022 को मनाया गया, करेक्ट है, लेकिन दूसरा वाला स्टेटमेंट गलत है क्योंकि दिसंबर 2020 में नहीं बल्कि दिसंबर 2015 में इस दिवस को मनाए जाने की घोषणा की थी, तो केवल एक इसका आंसर हो जाएगा। तो दिसंबर 2015 में न कि 20 में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इस दिवस को मनाए जाने की घोषणा की थी, विश्व सुनामी जागरूकता दिवस। और उद्देश्य क्या है इसका? सुनामी के खतरों और इसके प्रभाव को कम करने हेतु चेतावनी प्रणालियों के बारे में जागरूकता पैदा करना। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। इकतीस अक्टूबर 2022 को रिस्पॉन्सिबल स्टील सर्टिफिकेशन हासिल करने वाला भारत का पहला स्टील प्लांट कौन बना? कौन है? Jindal steel, Tata steel, JSW steel या एस्सार स्टील? इसका आंसर है जमशेदपुर का टाटा स्टील। तो रिस्पॉन्सिबल स्टील सर्टिफिकेशन प्राप्त करने वाला भारत का पहला जो स्टील प्लांट है वो है टाटा स्टील जमशेदपुर। और कब प्राप्त हुआ इसको? इकतीस अक्टूबर 2022 को। और किसके लिए? तीन उत्पादन सुविधाओं के लिए। और वो कौन सी हैं तीन उत्पादन सुविधा? पहली है स्टील वर्क्स और दूसरी है ट्यूबस डिज़ाइन और तीसरी है cold rolling mill. Number fourteen पर आइए। दादा साहब फाल्के पुरस्कार से रिलेटेड दो स्टेटमेंट है, कौन सा इसमें सही होगा? इस पुरस्कार की स्थापना 1975 में की गई थी और यह पुरस्कार सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के तत्वाधान में प्रदान किया जाता है। अधिकतर गलती यही होती है स्टेटमेंट में, ठीक है, जो कि गलत है। सन से संबंधित 1969 में, ठीक है, दादा साहब फाल्के पुरस्कार की घोषणा की गई थी। इसरो की स्थापना दिवस है यह। बाकी दूसरा करेक्ट है, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय है। देखिए, इस पुरस्कार की स्थापना दादा साहब फाल्के पुरस्कार की वर्ष 1969 में की गई थी, तो पहला वाला स्टेटमेंट हो गया गलत, दूसरा वाला करेक्ट है क्योंकि यह पुरस्कार सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के तत्वाधान में प्रदान किया जाता है और इस वर्ष का दादा साहब फाल्के पुरस्कार प्रसिद्ध अभिनेत्री आशा पारेख को दिया गया। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। मोहिनीअट्टम लोक नृत्य के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। यह तमिलनाडु का लोक नृत्य है और यह मूल रूप से नृत्यांगनाओं द्वारा किया जाने वाला नृत्य है। कौन सा स्टेटमेंट सही है? मोहिनीअट्टम केरल का, भरतनाट्यम है तमिलनाडु का, तो ये वाला गलत है। देखिए, मोहिनीअट्टम केरल का लोक नृत्य है, न कि तमिलनाडु का। बाकी यह मूल रूप से नृत्यांगनाओं के द्वारा किया जाने वाला नृत्य है, तो पहला वाला करेक्ट है, दूसरा वाला इनकरेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए। क्वार पन बिजली परियोजना किस नदी से संबंधित है? क्वार पन बिजली परियोजना है इनमें से चेनाब रिवर।
देखिए, प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में मंत्रिमंडल की आर्थिक कार्य समिति ने जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ जिले में चिनाब नदी पर 45 अरब रुपए से अधिक लागत की 540 मेगावाट की क्वार पनबिजली परियोजना के निर्माण की स्वीकृति दे दी है। तो जम्मू कश्मीर में है 540 मेगावाट चेनाब रिवर क्वार जल विद्युत परियोजना। नंबर सेवनटीन पर आ जाइए, स्टैंड अप इंडिया योजना कब शुरू की गई थी? सोलह सोलह या चौदह चौदह? स्टैंड अप इंडिया है 2016 की है और उसमें भी 5 अप्रैल 2016 की है, तो ए है इसका आंसर। देखिए, 5 अप्रैल 2016 को जो है भारत सरकार के द्वारा शुरू की गई स्टैंड अप इंडिया को छः साल पूरे हो गए हैं। 5 अप्रैल 2022 को छः साल पूरे हो गए हैं इसको। और इस योजना को 5 अप्रैल 2016 में आर्थिक सशक्तिकरण और रोजगार सृजन पर ध्यान केंद्रित करते हुए ज़मीनी स्तर पर उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए लॉन्च किया गया था। तो इस तरह से जैसे योजना के सौ साल पूरे हो जाते हैं, ठीक है, सॉरी सौ साल नहीं, मतलब पाँच साल छः साल इस तरह से नंबर बन जाता है, तो कभी कभार एग्जाम में पूछ लिया जाता है। क्वेश्चन नंबर एटीन पर आइए, संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी के वर्तमान में चेयरमैन कौन है? यूपीएससी के वर्तमान में चेयरमैन है इनमें से मनोज सोनी, डॉक्टर मनोज सोनी। देखिए, हाल ही में डॉक्टर मनोज सोनी को संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है और डॉक्टर मनोज सोनी वर्तमान में संघ लोक सेवा आयोग के सदस्य हैं, सदस्य थे, अब तो अपॉइंट हो गए। नाइनटीन पर आ जाइए, वर्ष 2026 में राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो 2026 का पूछ रहा है, 2022 का पूछ ले तो 2022 का पूछ ले तो इंग्लैंड और 2026 का ऑस्ट्रेलिया यहाँ आंसर है। तो वर्ष 2026 राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी ऑस्ट्रेलिया द्वारा की जाएगी और इन खेलों के दौरान क्षेत्र की अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने पर भी ध्यान केंद्रित किया जाएगा। और इंग्लैंड के बर्मिंघम में 28 जुलाई से 8 अगस्त 2022 तक राष्ट्रमंडल खेलों के वर्ष 2022 के संस्करण की मेजबानी की गई। तो 22 का पूछ ले तो इंग्लैंड का बर्मिंघम और 26 का पूछ ले तो ऑस्ट्रेलिया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर आ जाइए, लता मंगेशकर को भारत रत्न से किस वर्ष सम्मानित किया गया था? कई बार देखा होगा एग्जाम सी टेस्ट सीरीज में प्रश्न आपने। हाल ही में देहांत हो गया इनका और वर्ष 2001 में जो है इनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। तो सी है इसका आंसर।
देखिए, वर्ष 1989 में लता मंगेशकर को दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया और वर्ष 2001 में उन्हें भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया। तो ट्वेंटी प्रश्न थे ये। इनकी प्रैक्टिस आप एक से दो बार कर लीजिएगा, इन सभी टेस्ट का पीडीएफ प्राप्त कर सकते हो। ठीक है, ये नंबर है, इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके। ठीक है, पेड Telegram ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जो मिलेगा आपको पेड Telegram ग्रुप में।